नमस्कार, मेरा नाम है साक्षी सेमवाल। आजकल एक मुद्दा बहुत गरमाया हुआ है, देश हो चाहे विदेश हो, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक ही मुद्दे पे चर्चा की जा रही है, वो है इजराइल और पैलेस्टीन वॉर। जी हाँ, इसी मुद्दे पे बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आसिफ खान। आसिफ खान जी के बारे में मैं बताऊं तो वो डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और राइटर भी हैं। जी, आपको बताते हैं कि आसिफ खान जी का 25 से 30 साल का जो एक्सपीरियंस रहा है वो मीडिया इंडस्ट्री में रहा है। और आपको बताते चले कि उनकी इतिहास में और पॉलिटिक्स में बहुत पैनी नजर रही है। इसीलिए आज का जो हमारा विषय है उसमें खास तौर पर हमने उनको इसीलिए जो है यहाँ पे बुलाया है क्योंकि ये जो मुद्दा रहा है इस पे वो किस तरीके से देखते हैं, उनके क्या विचार है, उस सब पे हम आज बातचीत करेंगे। तो सर, सबसे पहला सवाल आपसे, फ़लस्तीन और इजराइल का युद्ध है, इसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
नजरिया पूरी दुनिया जानती है, ये एक हक की लड़ाई है और अपने हक की लड़ाई होती आई है और होती रहेगी। जब इजरायलियों के पास ज़मीन नहीं थी रहने की, तब फ़लस्तीनियों ने 12% ज़मीन इजरायलियों को रहने के लिए दी थी। इजराइल बढ़ता चला गया, अपनी ताकत बढ़ाता चला गया। उस वक्त फ़लस्तीन 88% ज़मीन फ़लस्तीन के हाथ थी, 12% ज़मीन इजराइल के पास थी। आज इसका एकदम उल्टा हो चुका है। आज 12% ज़मीन सिमट कर इजराइल, फ़लस्तीन के पास आ गई है और 88% ज़मीन इजराइल के पास पहुंच गई है। तो अब ये है हक की लड़ाई, और सब्र करते करते कोई भी चीज़ को ज़रूरत से ज़्यादा प्रेशर किया जाएगा, दबाया जाए तो वो ब्लास्ट हो जाएगा। कहते हैं सब्र आएगा जब बगावत पर, हर सितम का हिसाब मांगेगा। अगर ये पानी है तो सिर्फ पानी है, खून होगा जवाब मांगेगा। तो अब उन्होंने अपना डिफेंस किया है, अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। नजरिया बोलने की जरूरत नहीं, पूरी दुनिया जानती है।
सर, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये रहेगा कि आपकी नजर में हमास और पैलेस्टीन एक फ्रीडम फाइटर है या उसको आप एक आतंकवादी की तरह देखते हैं?
बड़ी, बड़ा बेतुका सवाल कहूंगा मैं ये, जैसा भी मैंने कहा कि 88% से 12% सिमट के रह गए फ़लस्तीन, उसके बाद भी सारे ही लोग उसे आतंकवादी कह रहे हैं। मैं एक चीज़ बहुत अच्छी तरीके से ही जानता हूं कि जो हमारे देश में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हम लड़े और हमने आज़ादी पाई, तो अंग्रेज़ों के नज़रिए से तो हम आतंकवादी थे, हम अपने नज़रिए से फ्रीडम फाइटर थे। कल तक तालिबान को पूरी दुनिया आतंकवादी कह रही थी और उनको जब आज़ादी मिली तो आज सारी दुनिया ने उन्हें एक गवर्नमेंट, एक कंट्री एक्सेप्ट किया। और मैं इस चीज़ को दोबारा दोहराऊंगा।
कि जब महाभारत का युद्ध हुआ था, पांडवों ने अपनी ज़मीन मांगी थी, वो हिस्सेदार थे। जब उन्होंने अपना हक मांगा, उन्हें पूरी ज़मीन तक छोड़ने को तैयार हो गए थे भगवान कृष्ण के कहने पर, सिर्फ पांच गांव भगवान कृष्ण ने मांगे थे पांडवों के लिए। दुर्योधन ने कहा था मैं सुई की नोक के बराबर ही भूमि नहीं दूंगा इनको। मैं इसी यही सवाल पूछने वालों से मैं ये सवाल करता हूं कि पांडव जो थे वो फ्रीडम फाइटर थे या आतंकवादी थे? भाई वो अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थे ना, आप उन्हें क्या कहोगे, फ्रीडम फाइटर या आतंकवादी?
सर मेरा आखिरी सवाल जो हमारी चर्चा चल रही है इस पर आखिरी सवाल ये रहेगा कि आपको लगता है फ़लस्तीन और हमास जैसा देश, इजराइल जो इतना ताकतवर कहा जाता है, उनके सामने क्या टिक पाएंगे या क्या रहेगा? इसका पूरा कंक्लूजन आप बता दीजिए।
पूरी दुनिया में ये नहीं था कि इसराइल का सिस्टम इतना स्ट्रांग है, मोसाद के कोई भी रॉकेट अंदर नहीं आ सकता है, उसका सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि उस पर कोई अटैक नहीं कर सकता है। हर सिस्टम से बड़ा सिस्टम जिसके पास है वो ऊपर वाले के पास है। सारे सिस्टम सैटेलाइट पर है, उसने मौसम में खराब कर दिया, सैटेलाइट अपना फेल हो जाएगी। तो जब अपने हक की लड़ाई होगी ना, तो वहां ताकत नहीं देखी जाती है। जंग जो है ना, का, जंग कागजी अफराद से नहीं जीती जाती। पेपर पर कितने ही कितनी बड़ी सेना है, इतने उसके पास टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है, तो जंग कागजी अफराद से नहीं जीती जाती। हिम्मतें लड़ती है, तादाद नहीं देखी जाती। हमने जब अपने देश की आज़ादी के लिए आवाज़ उठाई थी, सबसे पहले मेरठ से मुस्लिम उलमाओं ने आवाज़ उठाया था अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का। तो बहुत सिलेक्टेड लोग थे, चुने हुए लोग थे जिन्होंने सबसे पहले अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाए थे। अगर ये सोचते कि उनकी सरकार है, उनके पास सारी चीज़ें मौजूद है, नहीं, अपने हक के लिए जब आप लड़ोगे तो सामने वाला कितना ही ताकतवर क्यों नहीं हो, आप उनकी ताकत से ज़्यादा आपके हौसले बुलंद होंगे और आप हर जंग जीत जाओगे।
एक और सवाल मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जैसे कि इस्लाम में कहा जाता है जिन्होंने कलमा पढ़ा है वो भाई भाई होते हैं, तो पाकिस्तान भी एक इस्लामिक कंट्री है, तो क्या वो भी आपके भाई हैं?
आप देखे होंगे कि हमारी किताब के बुक के पहले पेज पर लिखा होता है कि हम भारतीय आपस में भाई और बहन हैं। तो अभी मैं यहाँ इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आने से पहले हमारे नबी ने जो मोहम्मद साहब ने फरमाया वो एक बात आपके सामने रखना चाहूँ। उन्होंने ये कहा है कि जिस मुल्क में रहो उस मुल्क के कानून की, उस मुल्क के निज़ाम को अपनाओ। हुब्बुल वतनी निस्फुल ईमान। और जो आपने दूसरी लाइन कही कि जो कलमा पढ़ते हैं तो मुसलमान होते हैं और उसी हिसाब से आपके भाई हैं, तो मैं हक और नाहक पर में रिश्ता नहीं होता। अगर हक और नाहक में रिश्ता आड़े आता तो विभीषण रावण के भाई थे, क्योंकि रावण नाहक पर था तो वो राम के साथ थे। अब वो राम के साथ होने से वो भाई तो हैं, वो, वो तो भाई का रिश्ता है तो है, कलमे का रिश्ता है तो है, उससे इनकार नहीं किया जाता। पूरी दुनिया में जिसने कलमा पढ़ा वो मुसलमान और वो भाई है, लेकिन अगर वो गलत है तो उसे गलत कहा जाएगा। अब मैं वापस आपको महाभारत में लिए चलता हूं कि कौरव और पांडव भाई है ना, कोई अलग तो नहीं थे, भाई थे। लेकिन जब विवाद लालच आ गया दुर्योधन के दिल के अंदर और शकुनी का जो षड्यंत्र रचा उसने, हर जगह शकुनी मौजूद है, शकुनी नहीं हो तो देश का नाश नहीं होता। तो भाई होना, अब हमारे भाई भाई में अगर प्रॉपर्टी में नहीं बात बनती है तो आप देखिए विवाद होता है, सब अलग हो जाते हैं। तो भा-, देश की बात आएगी तो सबसे पहले हमें हमारा भारत देश है, इससे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं।
तो ये जो आज की हमारी बातचीत थी, ये इजराइल, हमास और फ़लस्तीन की जो चर्चा हम लोगों ने करी है, मुझे ऐसा लगता है कि हम सिर्फ बयां कर सकते हैं, कि हम सिर्फ बात कर सकते हैं उन मुद्दों पे जो अभी चल रही है, लेकिन असलियत में जो कुछ बीत रहा है वो उन्हीं लोगों पे है। हम लोग सिर्फ एहसास कर सकते हैं, अपनी बातों से उनका दर्द बयां कर सकते हैं, और ये जो एहसास जो होता है वही इंसानियत को जिंदा रखता है।